आज मेरा प्यारा शेयर भाग गया, बस उसको देख के मेरे मन में एक ही गाना आ रहा था कि यार वो गाना थोड़ा दुख तो होता ही है ना, हालांकि मैंने काफ़ी शेयर खरीद लिए उसके, फिर भी एक गाना दिमाग में आ रहा था, क्या क्या से क्या हो गया बेवफा तेरे प्यार में। जिस शेयर को बहुत चाहा ना उसी ने लटका दिया। चाहा क्या क्या मिला बेवफा तेरे प्यार में। एक सबक है ये कि भाई साहब चाहे कितना भी किसी शेयर को पसंद करो उसमें ज़्यादा काम मत करो। चलो सुहाना भरम तो टूटा जाना ये मार्केट क्या बला है, हाँ कहती है जिसको खून खार दुनिया क्या चीज़ क्या बला है। <laughs> चाहा वहाँ जाना था पहुँचा उधर तेरे प्यार में। <laughs> तो भैया ये share bazar है ना, ये सबक देता है। हालांकि पता नहीं क्यों मुझे इतना भरोसा है भगवान पर कि वो ऐसी सद्बुद्धि दे रहा है, ये सब किसी फायदे के लिए सब कुछ हुआ है और आने वाले वक्त में इससे बड़ा प्रॉफिट हो जाएगा। बाकी देखते हैं यार, अब बाकी तो जो प्रभु चाहेंगे वही होगा। बाकी आपको क्या लग रहा है आज जिस तरह से बाजार ढीला पड़ा, अच्छी खबर पे भी नहीं चला, बैंकिंग पॉलिसी, मॉनेटरी पॉलिसी आपको कैसे लगी, आपको अब आगे का क्या विचार है? मैंने तो काफ़ी डिटेल में आज वीडियो में सब बातें डिस्कस करी है। आगे बढ़ने से पहले आप अपना विचार कि आपको अब क्या लग रहा है, तेजी या मंदी, कमेंट में लिख डालिए। डार्लिंग मैं सारे कमेंट पढ़ता हूँ।
share bazar में एश्योर्ड या गारंटीड प्रॉफिट की उम्मीद नहीं रखनी चाहिए, या कभी भी किसी भी वक्त कोई भी अनएक्सपेक्टेड इवेंट की वजह से बहुत बड़ा घाटा हो सकता है, जिसके चलते आदमी की सारी की सारी पूंजी तबाह हो सकती है और वो फेल भी हो सकता है।
share bazar बहुत ही खतरनाक जगह है, यहाँ एक भूल ही फाइनेंशियल तबाही के लिए काफ़ी है। मैं केवल educational वीडियोस ही बनाता हूँ, मैं कोई बाय सेल recommendation नहीं देता हूँ।
चर्चा किए गए स्टॉक उदाहरण के लिए हैं और खरीदने या बेचने की कोई recommendation नहीं है। मेरा ये मानना है कि share bazar में निवेश किसी के कहने पर नहीं करना चाहिए, बल्कि अपने रिस्क एपेटाइट और जानकारी के हिसाब से करना चाहिए। सदा याद रखें, जिसने ली टिप उसकी हुई डिप।
share bazar में निवेश जोखिमों के अधीन है। निवेश करने से पहले सभी संबंधित दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।
हाय गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने show MKJ talks on investment in Hindi में। हा, हा, हा। कैसे हैं आप? यार बाजार का ना समझ नहीं आ रहा है। आज एफ आईज ने बिकवाली करी तो लग रहा था यार मंदी आ जाएगी। मॉनेटरी पॉलिसी देखा जाए तो अच्छी आई है। सी आर आर की तो उम्मीद नहीं थी घटेगा, वो, वो क्या नाम है, rate of interest, C R R की उम्मीद थी चौथाई प्रतिशत घटेगा, वो आधा घटा दिया। हालांकि फेज्ड मैनर में है, पर ठीक है, महीने भर के अंदर आधा घट जाएगा, वो बड़ी अचीवमेंट है। लिक्विडिटी आएगी, बाज़ार में तेज़ी आनी चाहिए। पर बाज़ार आज ढीला था, एफ आईज ने माल बेच दिया। तो यार मैंने आपसे कहा था ना, एक बड़ी गिरावट आ जाती है ना, बीस इक्कीस के आप पास बाजार पहुंच जाता, फिर चलता तो कॉन्फिडेंस आता। अब मन में डबका लगा हुआ है, बढ़ता है तो लगता है बस भागा, करेक्शन पूरी हो गई, गिरता है तो लगता है यार नहीं अभी बाजार गिर सकता है। सच सच बताओ आपके मन में है ये बात कि नहीं? अब देखो, अगर हम ध्यान से सोचें बाजार गिरा क्यों, तो बाजार इसलिए गिरा कि एफ आईज माल की बिकवाली कर रहे थे। अब आप पूछो एफ आईज की बिकवाली क्यों कर रहे थे? भैया रिजल्ट अच्छे नहीं आ रहे थे। अब सेकंड क्वार्टर के रिजल्ट अच्छे नहीं आए तो क्या गारंटी है थर्ड क्वार्टर के अच्छे आएंगे? जीडीपी का डेटा ख़राब आया, इन्फ्लेशन रेट हाई है, तो इस वक्त सारे ही तो नेगेटिव चल रहे हैं। तो हम किस बल बूते पे ये कह सकते हैं कि नेगेटिव नेगेटिव नहीं रहेंगे, पॉजिटिव हो जाएंगे सेकंड क्वार्टर में आते हैं, थर्ड क्वार्टर में आते आते, कैसे कह रहे हैं? अब होता क्या है, टाटा मोटर गिर रहा था तो लग रहा था यार साला बेकार शेयर है, आज टाटा मोटर भाग गया, लगा यार बहुत बढ़िया। पर आज देखो टाटा पावर भागा, टाटा मोटर भागा, वेदांता भागा, सारे जो मर रहे थे शेयर वो आज तेज हो गए। टाटा ग्रुप तो पूरा तेज था, तो ऐसे लगा बस बीत गया, मंदी भूल गए हम तो, भूल गया मंदी याद नहीं अब कुछ, ओ हो वाली बात हो गई। लेकिन जब देखा इंडेक्स ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा है तो लगा यार कुछ तो गड़बड़ है। सुबह देखो आइडिया को भाई साहब आठ रुपए के नीचे बिकवा दिया, फिर साले को पंद्रह बीस पैसे चढ़ा दिया। तो बाजार में ना लुक्का छुपी लुक्का छुपी चल रही है, तो इस वक्त कहना बड़ा मुश्किल हो जाता है। हालांकि बड़ा आसान होता है किसी को कह देना यार तो आप तो दो तरफा बातें कर रहे हो, एक एग्जैक्ट बात बताओ, जैसे साले अंतर्यामी तो तुम ही हो सबसे बड़े देश में। यार ये कैंडल नहीं है आज, ठीक है आपने ना कैंडल उस डेटा के पीछे कट गई है।
nifty फिफ्टी क्या वैसे दिख तो रही है आपको कैंडल। अब देखो आज की कैंडल को कल की कैंडल से कंपेयर करो। देखो आज लोअर बॉटम है, लोअर टॉप है, ये टॉप था, ये टॉप है, तो लोअर टॉप। अच्छा ओपनिंग देखें, कल ओपनिंग यहाँ थी, आज ओपनिंग यहाँ है, हायर ओपनिंग, ठीक है। बॉटम ये था कल का, आज का ये है, तो हायर बॉटम। अब क्लोजिंग देखो, क्लोजिंग यहाँ है और कल क्लोजिंग यहाँ थी, तो लोअर क्लोजिंग। अब लोअर क्लोजिंग लोअर टॉप, यानी अंत भी बुरा और टॉप भी हल्का बना, तो थोड़ा नेगेटिव है। हायर बॉटम हायर ओपनिंग, यानी बॉटम भी हाई है और ओपनिंग भी हाई हुई, तो अब दो पॉजिटिव है दो नेगेटिव है, तो क्या बोले। तो बाजार जो है ना दो धारी तलवार की तरह दुविधा में। आज बाजार बंद हुआ है चौबीस हज़ार छः सौ सत्तर के लपेटे में। देखो हालांकि आधे घंटे की एवरेज होती है ना, वो तो बाद में पता चलेगी जब हम टेबल देखेंगे, पर फिर भी मैं कहूँगा कैंडल तो ओवरऑल ऊपर ही है, तो ऐसी कोई चिंता की बात तो नहीं है। पर मज़ेदारी थोड़ी कम हो गई, खांसी हो जाती है ना बीच में, चाय मंगा ली है, अदरक वाली चाय है भाई साहब, और क्या डाला है, अदरक काली मिर्च की चाय है। जिस जिस बच्चे ने अदरक काली मिर्च की चाय पीनी हो कमेंट में लिख दो, फिर मैं उनकी चाय का जुगाड़ करूँगा, ठीक है। कमेंट में लिखता लीजिए, फिर देखिए फिर देखिए मैं कैसे जुगाड़ करता हूँ। बाकी यार बाज़ार अच्छा खासा तेज़ है, बाज़ार में कोई कमी नहीं है। आर एस आई साठ के पार जाने को बेकरार है। एम एस डी चार्ट पे तो बुलिश हरे हरे हिस्टोग्राम बन रहे हैं। ओवरऑल टेक्निकली सब ठीक है, पर चूंकि आज बाज़ार थोड़ा ढीला ढीला रहा अच्छी खबर के बाद भी, तो थोड़ा सा बाजार मन में भय आ जाता है। अब भय की कैसी होती है ये ऐसा नहीं कि भय हम ही आ रहा है, कई बार आदमी कहता है भय आ गया भैया आप बड़े डरते हो। अबे हम क्या डरते हैं, डेटा भी ऐसे ही है। देखो मार्केट मूड देखो, बासठ था कल, इकसठ था, आज सत्तावन पॉइंट दो एक है, लगभग पौने चार पॉइंट गिर गया। हालांकि ग्रीड बरकरार है, पर एक बात कह रहा हूँ, गिर तो गया ना। अब इंटरनेशनल इंडिकेटर्स देखो आप, ये फेवरेबल है थोड़ा सा, मतलब ट्रेंड फेवरेबल है, हालांकि हायर साइड पे है पर ट्रेंड फेवरेबल है, गिरा है। ये भी बढ़िया है, ये थोड़ा हायर साइड पे है, ये थोड़ा बेटर है। अब हमारे यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं गिरा, तो सुबह क्या था, लॉन्ग टर्म गिल्ट फंड के रेट बढ़े हुए थे, सुबह मैंने काफ़ी माल बेचा, उसके बाद भाई साहब रेट गिर गए, क्योंकि हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं गिरा। इंटरनेशनली तो सब ठीक ही चल रहा है। अब एफ आई भी आज पलटी मार के कैश सेगमेंट में 1830 करोड़ की बिकवाली कर दी, और इंडेक्स फ्यूचर तो प्लस की है, पर स्टॉक फ्यूचर में देखोगे लगभग 1600 करोड़ की बिकवाली कर दी। कुल मिला के उनतीस सौ करोड़ से हल्की कम की नेट बिकवाली आई। इसके रिस्पॉन्स ने डी आई ने थोड़ा माल खरीदा है और 171 करोड़ की नेट बिकवाली आई है।
तो जो अभी ट्रेंड बना रहे थे पॉजिटिविटी का, आज ठंडा कर दिया। तो ऐसा ही है यार इनका भी। बाकी ये नो डाउट इंडेक्स में जो लॉन्ग है वो बहुत बेटर हो गई है, 44.61 लॉन्ग है, यानी लगभग 45% कह लो चलो राउंड में, तो 55% शॉर्ट है, 45% लॉन्ग है। स्टॉक फ्यूचर थोड़े हल्के कम हुए हैं, चलो अच्छी बात है, यहाँ पे पोजीशन थोड़ी ठीक हुई है, पर अब ऐसा भी बाजार हल्का नहीं है। दो इंडाइसेस nifty बैंक, nifty 50 और nifty बैंक गिरे हुए थे, बाकी सब इंडाइसेस हरे में। हालांकि हरियाली हल्की फुल्की है, कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, और गिरावट भी हल्की फुल्की है, कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, पर क्या है कि मन में ना डबका सा लगा रहता है। वो गाना है ना, जरा सी गिरावट होती है तो दिल सोचता है कि मार्केट फिर से गिरी, <laughs> कि मार्केट फिर से गिरी। तो जरा सी गिरावट होती है तो लगता है बस अब मार्केट गई। तो वो बस डबका सा मन में बना हुआ है। हालांकि देखो यार, मैं फैक्ट बताऊं, मैं तो आज भी नेट खरीदारी करी है। मैं तो एक बार अपना मन बना लेता हूँ ना, फिर मैं रुकता नहीं हूँ। तो मैं तो चाहता हूँ इसी रेंज में बाजार थोड़ा ऊपर नीचे होता रहे, क्योंकि शेयर वाइज तो बड़ी वोलेटिलिटी है यार, बड़ी वोलेटिलिटी है। तो शेयर वाइज में अच्छे शेयर एक्यूमुलेट कर ले आदमी, क्योंकि यार वो जो लॉस पीछे हुआ है एफ एन ओ का भरना भी है। ओवरऑल तो प्रभु की बड़ी असीम कृपा है, मौके दे रहा है प्रभु। अच्छा, चौदह सौ चौरासी शेयर बढ़े हुए थे, हज़ार शेयर गिरे हुए थे, तो एडवांस डिक्लाइन रेशियो तो बेटर था। एम सी एक्स को आज गोली हो गया, पी बी फिनटेक गोली हो गया, वेदांता गोली हो गया, डिलीवरी गोली हो गया। मरने वालों में कैनफिन होम की लुटिया डूब गई, कैम्स मर गया, एम एंड एम फाइनेंशियल मर गया, एल के एम लैब मर गया। तो बाजार में गिरावट और तेजी दोनों मतलब भयंकर है। 21 शेयर जहां बढ़े हुए थे nifty 50 के, 29 शेयर गिरे हुए थे। 24,708 पे बाजार बंद हुआ, खुला 24,729 पर। बॉटम इसने कल की क्लोजिंग से नीचे का लगाया। शुरू में भागा, अच्छी पीक बनाई, फिर एकदम बॉटम लगा दिया, फिर भागा, पीक बना ली, फिर गिरा, फिर ऊपर चढ़ी उसी, फिर मतलब थोड़ा ऊपर की तरफ ही बाजार चलता रहा। इसके चलते शुरुआती दौर में ही कहेंगे, फर्स्ट हाफ में ही चौबीस हज़ार सात सौ इक्यावन का पीक और चौबीस हज़ार छः सौ बीस का बॉटम बना के बाकी इन दोनों हाइट के बीच में ही लंगड़ाता पंगड़ाता चलता रहा। अब देखो टाटा मोटर्स सबसे टॉप परफॉर्मर था, ये आखिरी के एक घंटे में भागा।
एक घंटे में भागा। बजाज ऑटो तेज, एक्सिस बैंक तेज, मारुति सुजुकी तेज, एसबीआई लाइफ तेज, बीपीसीएल, डॉक्टर रेड्डी लैब तेज। गिरने वालों में Adani port, Cipla, Bharti Airtel, HDFC life, Asian paint, Reliance, IndusInd bank, इनकी फूक निकली हुई थी। और ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो छब्बीस हजार पे मैक्सिमम पेन और मजबूत हुआ है, तो ये तो वीकली एक्सपायरी का तेजी का दृश्य दिखा रहा है। और छब्बीस दो सौ सेकेंड हाईएस्ट पेन है। लेकिन एक बात नोट करने वाली है, पच्चीस पाँच सौ, पच्चीस हज़ार, यहाँ तक तो कॉल राइटर्स का कब्जा है, पर चौबीस पाँच सौ ऑनवर्ड पुट राइटर्स का कब्जा है। यानी चौबीस पाँच सौ के नीचे पुट राइटर्स बहुत मजबूत है, चौ पच्चीस हज़ार के ऊपर कॉल राइटर्स बहुत मजबूत है। तो ये रेंज चौबीस पाँच सौ पच्चीस हज़ार की ही बन के आती है इस वक्त, जिसके बीच में बाजार फ्लक्चुएट करना चाहिए। पर हालांकि मैक्सिमम पेन छब्बीस हज़ार पे, तो एक बार कॉल राइटर्स की बजानी हो तो छब्बीस हज़ार बाजार क्रॉस कर दें, कॉल राइटर्स तो नंगे होके नाचना शुरू कर देंगे, इतना मर जाएंगे। बाकी तो यार क्या बोले, मंथली वाला अलग दृश्य दिखा रहा है, वहाँ चौबीस हज़ार पे मैक्सिमम पेन है, चौबीस पाँच सौ पे, यानी ऐसा लग रहा है कि मंथली वाला थोड़ा नीचे है और वीकली वाला ऊपर है। अभी लगता है बढ़त है, बाद में मारेंगे, ऐसा लग रहा है। पीसीआर देखिए, अब दो कल कितना मजबूत था, आज उतना ही गंदा हो गया, point eight nine. Put writers ने दबा के पुट राइटिंग कर दी, इवन मंथली वाला भी पीसीआर गिर गया। तो ये मैं जो बोल रहा हूँ ना, आज की डेट में आप वोलेटिलिटी देख रहे हैं, फ्लक्चुएशन देख रहे हैं, ये आदमी को कंफ्यूज कर रही है, वो परेशान हो रहा है। पर मैं ये सोचता हूँ it is an opportunity, as long you have funds it is an opportunity. तो भैया मौके पे चौके लगाते रहो, मैं तो यही कहूँगा, इसके अलावा मेरे पास कुछ कहने को है भी नहीं। अब nifty बैंक की बात करूं तो भाई साहब लाइफ टाइम से जस्ट 600 पॉइंट दूर का आज उसने हाई बनाया। पांच शेयर बढ़े हुए थे, सात घटे हुए थे। हाई देखो लाइफ टाइम से जस्ट 600 पॉइंट दूर। All credit goes to HDFC bank and ICICI bank. तिरपन छः सौ तीन पे बंद हुआ, वहाँ हल्का ऊपर खुला, बॉटम कल के क्लोजिंग से नीचे बनाया। nifty50 कितना शुरू के दौर में बॉटम लगा लिया, थोड़ी देर पीक बना ली, फिर उस रेंज के बीच में चलता है। बिल्कुल कॉपी कर रहे थे दोनों आज एक दूसरे को। पीक तिरपन आठ सौ सत्तर के लगभग, बॉटम तिरपन एक सौ साठ का शुरुआती फर्स्ट हाफ में लग गया, बाकी टाइम बाजार उसके बीच में ही इर्द गिर्द घूमता रहा। Bank of Baroda, Axis bank, Canara, PNB, Kotak तेज थे, बाकी सब बैंक गिरे हुए थे।
सबसे ज़्यादा एयू स्मॉल फाइनेंस और इंडसइंड बैंक गिरे हुए थे। इसकी कैंडल भी यार, कैंडल ना बिल्कुल चिपका के फोटो ली है, मज़ेदार फोटो नहीं आई। इसकी कैंडल भी जो है ना थोड़ी लाल है पर ठीक है। एमएसीडी भी पॉजिटिव और पीसीआर आरएसआई तो बहुत स्ट्रांग है, पैंसठ। ये तो डेफिनेटली अस्सी के सत्तर काट के अस्सी के आसपास जाएगा तब ठंडा होगा, ये ही लग रहा है। पूरा महीना पड़ा है, लास्ट में गिरेंगे इसको। तिरपन हज़ार पे अगर आप देखेंगे मैक्सिमम पेन है, बावन हज़ार पे सेकंड हाईएस्ट है, तिरपन पाँच सौ नौ पे बाजार बंद हुआ है। इसकी तो वीकली एक्सपायरी है नहीं। पीसीआर इसका भी कमज़ोर हो गया, वन पॉइंट वन सिक्स से वन पॉइंट ज़ीरो सेवन। तो कहीं ना कहीं बाजार में आज पुट राइटर्स उधरंगी रहे, उन्होंने खूब उधम मचाया। भाई मैंने भी आज काफ़ी काम करा, पांच कंपनियों में लगातार खरीदारी करी अच्छी मात्रा में, चार कॉलें बेच दी, तीन पुट्टे बेच दी, M K J share call strategy लगा दी। तो मैं तो सीधी सी है अपनी नॉर्मल रूटीन वर्किंग में आ गया हूँ। पीछे मैंने बहुत ज़्यादा पोजीशन, स्पेशली एक पर्टिकुलर स्क्रिप्ट में मेरे पास डेढ़ लाख शेयर्स के फ्यूचर और ऑप्शंस में काम हो गया था और मेजर मुझे उसी ने फंसवाया। कहते हैं ना पहचानो, इसी इसी फ्रेम में उसका नाम भी आता है। कहते हैं ना क्या से क्या हो गया बेवफा तेरे प्यार में, लुट गया बुरी तरह बेवफा तेरे प्यार में। तो भैया इसने इतना बुरी तरह मारा है ना कि आदमी पानी भी नहीं मांग रहा है, पानी पानी को तरस जाता है इंसान, इतना मारा है। बाकी देखो क्या होता है। तो ये है सारी देखो कहानी। इसलिए मैं कहता हूँ कि भैया खुद नुकसान करने से अच्छा है कि दूसरे को देख लो कि दूसरा जैसा ही ग्रीडी हुआ घाटा हो जाता है। इसलिए कहता हूँ आप सीखने पे ध्यान दो, काम करने पे नहीं। अगर आप भी सीखना चाहें, रियल लाइफ चीज़ों को समझना चाहें, वीडियोस के द्वारा, डेमोस के द्वारा, सिनॉप्सिस के द्वारा मैं सिखाता हूँ। बिल्कुल आपको ऐसे लगेगा कि आप सीख रहे हो। मैं कोई बाय सेल रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं देता, कोई मांग भी लेता तो कहता भैया सीखते वक्त तो करो ही मत ट्रेड, पहले सीख लो, पहले समझो तो सही है कौन क्या बला है, ये मर्ज क्या है, फिर करना। अगर आप भी सीखना चाहें तो मेरी टीम को कॉल करिए सत्तर ग्यारह तीन सौ तेईस जीरो सतहत्तर seventy eleven three twenty three zero double seven पर।
मस्ती रहेगी। और अगर DMAT Account नहीं खुलवाया तो बहुत गलत बात है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उससे खुलवाइए। और अगर Telegram channel का ज्वाइन करना है तो वो भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसी के साथ साथ bye bye, God bless you, happy investing, और आप share bazar के बेताज बादशाह बने।